C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है ये कारिक्रम दारा शिकोह, एक शहजादा जो सूफी संत बना हमारी इस एदिहासिक कहानी का नायक है दारा शिकोह ताज महल की तामीर करने वाले शह जहां की सबसे बड़े शहजादे दारा शिकोह मुगल सल्तनत पर आधी सदी तक राज करने वाले बादशा औरंग जेप की सबसे बड़े भाई दारा शिकोह और अपने समय की आम सोच से कहीं आगे एक धर्म निर्पेक्ष और सहिशनु इनसान दारा शिकोह जो आज भी प्रासंगिक है हैं साजशें हैं साजशें जो आदमी है आदमी से डर रहा खुदा की राह में ये कौन बेहयाई कर रहा मजहब के नाम पे दिलों में नफरतों को भर रहा दारा तेरी कोशिश तो थी के इश्क होना चाहिए इश्क होना चाहिए ये था एक गुमनाम सूफी संथ दारा शिकोः या खुदा आज तेरी नेमतों से मेरी ये किताब हसना तो लारेफीन पूरी हुई मैंने अपनी इस किताब में एक सो साथ साधू संतों की बाणी और उनके प्रवचनों का संग्रह किया है मेरे लिए रब का मतलब सिर्फ मुसल्मानों का अल्ला नहीं बलके सब का अल्ला है मेरे मौला तेरी राह पर यूहीं चल सकूँ मेरा हौसला बुलंद कर मेरे मौला मेरा हौसला बुलंद कर दारा शिको बश्पन से ही कर्मकांड, अंधविश्वास और कटरता के घोर विरोधी रहे सन 1632 में 18 वर्ष की आयू में उनका विवा नादरा बेगम करे मौनस्था से हुआ बादब, बामुलाहिजा, ओ शियार शहजाद आए शाह जहा, नूर हिंदोस्ता पादशाह जादाए बुजर्ग, जलाल-ुल-कादिर सुल्तान मुहमद दारा शिकोह, शाह बुलंद इकबाल अपनी बेगम नादरा करीम निसा के साथ, तश्रीफ ला रहे है लेकिन दारा की फक्कड मिजाजी कम ना हुई, समय गुजर रहा था एक दिन नादरा दारा को रूप देखकर चौक गई मेरे आका, क्या आप, आपने ये क्या क्या हुआ बेगम, हम आपकी परिशानी का सबब जान सकते हैं घुस्ताखी माफ, ये वो शहजादा नहीं, जिसे हमने जाना था बदन पर मामूली नादरी कुर्टा, जिस पर एक भी पन्ना मोती नहीं चड़ा कले में मामूली सी नारंगी चादर बेगम, ये देखने में मामूली कुर्टा और मामूली चादर जरूर है लेकिन नादरा, ये बेश खीमत है शाहों के शाहा की बर्खत की तरह क्योंके इसे मुझे हजरत हुजूर ने दिया है बेगम, अब हम खुद के भी कहां रहे हकीकी आशिकी में यूं दुआएं काम आती है खुदी से दूर हो जितना खुदा के पास लाती है हुजूर हाँ बेगम, आज से मी अमीर मेरे हुजूर और मैं उनका मुरीद जानती हो नादरा वो सर्फ लाहोर के कादरी सूफी संत नहीं है वो तो पूरे हिंदुस्तान, पूरी इंसानियत को रह दिखाने वाले गुरू है लिल्ला, हमें तो आपकी बोली आपके सुबान में भी फर्क नजर आने लगा है क्या कहती हैं बेगम हम तो हर बोली, हर मजभब का फर्क मिटाने में लगे हैं आपके जहन में इस तरह के ख्यालात आते कैसे हैं इसके लिए हम शुक्र गुजार हैं मुला शाह बदख्शी के जिन्होंने हमें अपने गुरू हजरत मियामीर से मिलवाया आप कहीं फखिर ना बन जाएं शाही से फखीरी किस माइने में कम है बेगम आप समझते क्यों नहीं आपने अगर फखीरी चुन ली तो तो खुदा खेर करे बादशा सलामत दो अबा हुजूर बरसों बरस हमारी सरपरस्ती करने को सलामत रहेंगे बेगम लेकिन शेहसादा और उनसे अगरा पता है कि बाबा फरीद क्या कहते हैं फरीदा जे तू अकल लतीफ काले लिखना लेख परीदा जे तू अकल लतीफ काले लिखना लेख जे तू अकल लतीफ काले लिखना लेख अपन ले गिरिवान में सिर्नावा कर दे परीगा जे तू अकल लतीफ सन सोलह सो सत्तावन एक और औरंगजेप सियासी चाले चल रहा था बिसात बिछा रहा था तो दूसरी और हर इंसान में ईश्वर को देखने वाला दारा फार्सी शायरी इतिहास संस्कृत भाषा और योग में रुची दिखा रहा था सन सोलह सो सत्तावन में ही उन्होंने पचास उपनिशदों का फार्सी में अनुवाद करवाया जिसे सिर्ज अकबर और सिर्जूल असरार के नाम से जाना जाता है सिर्ज अकबर का अर्थ है दे ग्रेटेस्ट मिस्ट्री यानि महान रहस्य दारा का मत्था के कुरान में जिस किताबुन मकनून यानि गुप्त पुस्तक या हिजन बुक का जिक्र आता है वो और कुछ नहीं उपनिशद ही है उपनिशद के अनुवाद की भूमिका में दारा स्वैम को ही संबोधित करते हुए कहते हैं ये खोजी फखीर मुहमद दारा शिको जब कश्मीर पहुँचा तो बहां अपने मजभब को जानने समझने की उसकी च्छा को आनंद मिला अनेक महान ग्रंथों के ग्यान ने उसकी आखें खोल दी उसने पाया के पाक कुरान हो इसाईयों की किताबे मोजज़ा हो याचारों वेद और उपनिशत सबका इश्वर एक है दारा की ये किताब मजमूल बहरीन है जिसकार्थ है दो समुद्रों का मिलन इसमें हिंदुत्व और इसलाम का मिल दर्शाया गया है दारा कहते हैं तारीफ उस खुदा की है जिसने इसलाम और कुफर की दो जुल्फें जो एक दूसरे के मुखाबल में है अपने चेहरे पर लहराई महान सूफी संत सरमद का शानी से भी दारा बहुत प्रभावित थे दारा शिको की एक किताब नामें इर्फानी सूफी मत पर आधारित है उनकी कविताओं का संकलन दीवाने दारा के नाम से जाना जाता है ये एक सीरे आजम और दीवाने कादरी के नाम से भी प्रसद है दारा शिको की कविताओं की रवानी ही कुछ और है शुक्र लिल्ला के मनो यार बदीदम इम्रोस असदरो बाम पदीदार बदीदम इम्रोस दीदने रूई मयसरन शवद यक साथ मन हुशश दीदमों बिसियार बदीदम इम्रोस गेरियां यार हमा रफ्त जियालं बूदं जल्वागर दरो गुलो खार बदीदम इम्रोस दारा शिकोहो और औरंगजेब में जमीन आसमान का अंतर था एक तरफ सियासत और तलवार दूसरी तरफ मुहबत और कलम उँचे ख़द और सुडॉल जिस्म वाले दारा पंजाब और उसके साथ जुड़े सूबों के गवर्नर थे अपनी काबलियत, मुहबत और दर्या दिली के कारण वो अपनी प्रजा के बहुत चाहेते थे और औरंगजेब के लिए ये असहनिय था सक्ता की भूक ने अंतर करह को जन्म दिया और औरंगजेब ने दारा के खिलाफ जंग छेड़ दी एक शान्ती प्रिये शहजादा जंग को मचबूर हुआ 29 माई 1658 को आगरा के निकट सामुगण में दारा की पराजय हुई पर वीर दारा शी को हाथ ना आया यूरोपियन सेनिक अफसरों को लेकर दारा ने फिर सेना तयार की जंग फिर हुई दारा फिर पराजित हुआ पर अब भी औरंग्जेप के हाथ ना लगा लेकिन भोले भाले दारा को एक विश्वास पात्र जीवन खान ने धोगा दिया और उसे औरंग्जेप के हवाले कर दिया और बदहाल कैदी दारा को दिल्ली के गली कूचों में खुमाया गया जल्म है भाई जल्म यह तो शाही जल्म है सरासर नाइंसाफी आई दुआए है दुआए हमारा दिल अजीज तारा अरे लाहौल विलाकुवत इसलाव के दुश्मन का तो यही हश्र होना था क्या कहते है जनाब दारा सबसे नेक रहम दिल और तालीम याफ्ता शहजादा हैं बिल्कुल सही फरमाया आपने अरे ऐसे काफिर को शहिंशाय हिंद देखते हैं आप ऐसे शक्स का तो सर कदम करते ना चाहिए आए खुदा के बंदे खुदा के बंदे से बैर कर दुआ खुदावंद करे खुदा के बंदे की खैर और इसके बाद शा जहां को कैद कर 15 जून 1669 को औरम सेथ हिंदोस्तान के सिंगासन पर जा बैठा अब औरंग सेथ ने दारा शिको पर ला मजब यानि धर्म विहीन होने का इल्जाम लगा कर मुकद्दमा चलाया बुद्धवार 29 अगस्त 1669 लाल किले का दीवान खास औरंग सेथ गाजी फजलुलहक दरोगा बहादुर खान शाइस्ता खान औरंग सेथ के मामा और बहादुर सिंग और वकील अब्दुलखान और अन्न दरबारी दरबार में उपस्तित हो चुके थे और फिर शुरू हुआ एदिहास में दर्ज वो मशहूर मुकद्मा शेहन शाह और अंग्जेब ने हुक्म दिया जनाब काजी फजलुलहाख हुक्म जाँ पना मुकद्म का अगास किया जाए जो हुक्मा ली जाँ आज इस दर्बार में एक एहम बेदीनी का मुकद्मा हमारे रूबरू है शिकायत है कि मुल्जिम दारा शिको मुसल्मान होकर भी हिंदू जोगियों और सिक्ग गुरूँं की संगत करता है उसकी कार गुजारियां सल्तनत हिंद और मजहब इसलाम के खिलाफ है मुल्जिम दारा आपको अपनी सफाई में कुछ कहना है आपको इजाजत है सफाई आज तक कोशिश तो यही की है कि कुछ दिल की सफाई हो कुछ रूह की सफाई हो मेरा क्या तो बस इतना कहना चाहता हूँ जस बुतो पत्थर को देखूं तू ही तू दिखाई दे तेरी तलाश सामने क्याना तुझे दिखाई दे ए खुदा दारा तेरा खाफिर हुआ जाए जहाँ पना मुजरिम अपने गुनाह का इकरार करता है ये बुद परस्ती नहीं तो क्या है खुदूर अगर ये खता खुदा की शान में करता हूँ तो खुदा का गुनहकार हूँ खुदा के बंदे का तो नहीं खुदा हमें सजा देगा खुदा के बंदे को यह हक कहां क्यों काजी साब हमोश जबान दराजी के हक से आप महरूम है ये आपको समझ आना चाहिए बोलने का हक दिया और जबान खीच ली हम आवाज ये बाब बलंद कहते हैं रबुलालमी सारी दुनिया का मालिक एक है उसके लिए मुसल्मान होने की कोई खैद नहीं हम कुर्टे सिकर और पुरान की आयते लिखकर अपना गुजारा करते हैं बिरादर दराश को आप हमें क्या इसलाम के कायदे बताएंगे भाई भी कहते हैं और गले भी नहीं लगाते हैं आप ही कहें हम क्या करें जब हम सच को सीने में महसूस करते हैं तो हमें हिंदू और मुसल्मान में फर्क महसूस नहीं होता हम क्या करें कि शिव की मूरत में अल्ला न दिखाई दे क्या करें कि जो कुरान कहे गीता में न सुनाई दे जन्नत का रास्ता में स्वर्ग की सीडियों से जुदा क्यों नहीं लगता रहीम की संगत में हमें राम से परेज क्यों नहीं होता जहापना ये और बरदाश्ट नहीं किया जा सकता इजाज़त हो तो हम कुछ कहना चाहते हैं हमें आपकी नाराज़गी का इल्म है वकील अब बिल्खा सहब जो कहना है बेखाफ कहिए जहापना मुल्लिम जिन्दगी भार हिंदू देवी देवताओं की बाते करता रहा है उसके दाहिने हाथ की अंगूठी में संस्कृत में प्रभू लफ्ज खुदा है बाजू के जोशन बंद के बीच संस्कृत में ब्रह्म खुदा है ये ये देखिए मुल्लिम का कमरबंद इसके पटे में शिव की मूर्ति खुदी है और यही नहीं अलमास की आरसी में भी शिव की मूर्ति खुदी है जाहिर है मुल्लिम सरासर ला मजब हो गया है अखील साथ मजब इतना चोटा और कमजोर कपसे हो गया के एक तस्वीर से उजड़े और एक लवस से बिगड़े तो क्या आप इस बात से इंकार कर सकते हैं क्या आप पांचों वक्त की नमाज भी नहीं पड़ते आप जैसे बेनमाजी को क्या खुदा मिल सकता है ना मंदिर में ना मस्जिद में नकाबा कैलाश में मो को कहा ढूंडेरे बंदे मैं तो तेरे पास में हमुशी बहल हो जहां पना देखा आपने जाने किन काफिरों की शायरी सुना सुना कर खुद भी काफिर हुआ जा रहा है मुल्जिम ठीक कहा खाजी साहिब बहादूर सिंग जी बाश्या सलावत क्या ये सच नहीं के मुल्जिम दारा आपके गुरू हर राए की पना में आया था जहां जहां पना और हमारे गुरुजी ने आयुर वेदिक दवाओं से दारा जी को भला चंगा किया था आप क्या कहते हैं बेरादर दारा गुरू जी मुगल हकूमत ने आपके बुजर्गों और सिक्धर्म को मानने वालों पर जुल्म ढ़ाए फिर भी गुरू हर राए ने हमारी एक मुगल शहजादे की जान क्यों बचाई बताईए ये तो प्रेम और मानता का काम है जी गुरू हर राए जी कहते हैं चंदन को कुलाडी काटती है लेकिन चंदन की खुश्बू उसी कुलाडी में बस चाती है इसलिए मेरा गुरू जी का एहसान मंद होना लाजमी है मैं नहायत इहतराम से ये कहना चाहता हूँ कि लाहोर के सूफी संत मियामीर से अमरित सर के सिरी हरमंदर साहिब की नीव रखवाई गई क्या ये ये बे मजहभी था ये लगो मुर्जिन तुम अच्छे और बुरे खलत और सही की पहचान भूल चुके मेरी पहचान ये कहती है कि घुरुनानक हिंदू और मुसल्मान ही नहीं सारी इंसानियत के रह पर थी अवल अल्ला नूर उपाया कुदरत के सब बंदे कुदरत दे सब बंदे एक नूर ते सब जग उपजा कौट फले को मन दे कौट फले ये तो जहा बना की तोहीन है इसलाम का दुष्मन हमारा दुष्मन अरे पर महबत की बात करता है खामोशी बदस्तूर कायम हो जिगर की हल चलों के पास जुबां हो खुदा करे चहां को चुप करे खुदा से गुफदूर करे हम इस बेहाई को अब और परदाश्त नहीं कर सकते तारा का जिन्दा रहना हम मुनासिब नहीं जनाब खाजी फद्लुलाक जहां पना तरबार मुगलिया का फैसला हर खास वाम को सुना दिया जाए जो हुक्म आलम पना आलम पना यहने दुनिया को पना देने वाला आलम पना सब दलीलों को सुनने के बाद यह राए बनी कि शहजादा दारा शिकोह को जिन्दा रखना आईन सियासत और इल्म दीन के खिलाफ है इसलिए रात के दो बजे खास पुरा महल में उन्हें सजाए मौत दी जाएगी दर्बार का हुक्म है कि उनका सर तंग से जुदा कर दिया जाए अब दर्बार खास पर खास किया जाता है दुआ ले जाओ मुसाफिर बस दुआओं में असर है समझना दाँ खयामत में मेरा खंजर तिरा सर है और तीस अगर्स्त सन्सोला सो उनसट को दारा और दारा के बेटे सिपहर शिकोह के निर्मम हत्या के बाद दोनों को हुमाईयों के मकबरे में तफ्न कर दिया गया जहां हुमाईयों और उनकी बेगम यानि अकबर की मा हमीदा बानों के मजार भी है दारा आज बेहद खुश है कि अल्ला की रह्मत से वो स्वार्थ और आंकार से मुक्त हुआ आज भी दारा शिकोह लेखकों और कलाकारों के लिए प्रिर्णा स्रूत है पाकिस्तान के अजोका थियेटर ग्रूप ने लाहौर में 2010 में एक नाटक का मंचन किया था महात्मा गांधी के पूते और चक्रवर्ती राज गोपालाचारी के नवासे और पश्चिम बंगाल के गवर्नर रह चुके प्रसिद्ध लेखक गोपाल कृष्ण गांधी भी इस विशय से अच्छूते न रह सके उन्होंने भी एक नाटक लिखा दारा शिकोह जिसने भी दारा शिकोह को जाना वो उससे आकर्शित हुए बिना न रह सका महान स्वतंतृता से नानी मौलाना अबुलकलाम आजाद भी कह उठे दारा शिकोह had a unique mind and temperament and should forever mourn the unfortunate day when his enemies triumphed है साजशे जो आदमी है आदमी से डर रहा है साजशे खुदा की राह में ये कौन बेहयाई कर रहा है साजशे मजहग के नाम पे गिलों में नफरतों को भर रहा है साजशे दारा तेरी कोशिश तो तीके इश्क होना चाहिए इश्क होना चाहिए इश्क होना चाहिए दारा शिको एक शहजादा जो सूफी संत बना अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम विशे संयोजन शोध एवं शोध आलेक डॉक्टर जितेंद्र सिंग आभार दारा शिको पुस्तकाले कश्मीरी गेट दिल्ली और उर्दु विभाग NCERT कलाकार, सुचित्र गुप्ता, अश्वनी वालिया, नीरच शर्मा, बाबला कोचर, हर्ष बाला, राजेश आहुजा, प्रवीन शर्मा, विद्या भूशन, मुईनूल हसन और पर्वेश गोहर संगीतकार, हर्भजन सिंह, गायन स्वर, देवाशीष, धोनेंकन, अमिता भट्टी और बटिलैंगलिंग्डो, रेडियो आलेक, धोनी संपादन, निरदेशन एवं निर्मान, वंदिना अरिमर्दन, तथा प्रस्तुती, CIET, NCERT अरिमत्स